नमस्कार फ्रेंड, jhatpat chatpat gharelu dish में आप सब सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे फ्रेंड बंधा गोभी इमली का अचार। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है फ्रेंड। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बंधा गोभी का अचार। फ्रेंड देखिए, इसके लिए लिए हैं एक एक टुकड़ा बंधा गोभी, हल्दी, sabzi masala एक बड़ा चम्मच, हल्दी एक बड़ा चम्मच,
इमली एक कटोरी फ्रेंड, पानी में भिगाया हुआ chat masala एक बड़ा चम्मच, कलौंजी एक बड़ा चम्मच, नमक एक बड़ा चम्मच, तेल दो बड़ा चम्मच और लाल मिर्च आठ से दस। फ्रेंड, ये कटा हुआ बंधा गोभी को हम मिक्सी के जार में डालकर पीसेंगे फ्रेंड, और इसके साथ इमली को सीड को निकाल के दोनों को अच्छे से पीसेंगे और लाल मिर्च भी बाद में डाल के पीसेंगे। फ्रेंड, जो इमली पानी में भिगोया हुआ है हम उसके अच्छे से सारे सीड निकाल लेंगे ताकि ये जार में फंसे नहीं, और बंधा गोभी के साथ ही इसको पीस लेंगे इमली और लाल मिर्च को।
ये देखिए, सारे सीड को आप इसी तरह मसल के निकाल लीजिए। देखिए फ्रेंड, इस बॉल से हमने इसमें डेढ़ बॉल पानी दिए हैं फ्रेंड। और देखिए बारीक ये चटनी की तरह कितना अच्छे से हमारा पिस गया फ्रेंड। देखिए ये अचार बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड। अब हम इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। ये देखिए कितना बारीक एकदम स्मूथ पीस गया फ्रेंड। अब हम इसमें सारे मसाले को डालेंगे फ्रेंड। ये देखिए sabzi masala एक बड़ा चम्मच, हल्दी एक बड़ा चम्मच, नमक एक बड़ा चम्मच और धनिया पाउडर सब एक बड़ा चम्मच से ले लीजिएगा फ्रेंड। और ajwaine और मंगरेला जिसे आप कलौंजी भी कहते हैं फ्रेंड, सभी को हम ले लेंगे। अब हम सभी को अच्छे से मिला लेंगे फ्रेंड। ये देखिए अब हम इसमें सरसों तेल डालेंगे फ्रेंड।
एक, दो से तीन, चार, तीन दिन फ्रेंड इसको धूप में रखेंगे और इसको यूज़ करेंगे फ्रेंड। अब हम इसमें दो बड़ा चम्मच तेल डाल लेंगे फ्रेंड। ये देखिए, इससे ज़्यादा तेल डालने का ज़रूरत नहीं है फ्रेंड। ये देखिए, और दो तीन दिन इसको थोड़ा हल्का धूप दिखा लेंगे फ्रेंड, किसी अच्छे से कपड़े से ढक के या कोई इस पे हम जाली रख लेंगे फ्रेंड, ताकि बाहर के धूलकन गंदगी इसमें ना जाए फ्रेंड। ये बंधा गोभी के अचार बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनता है फ्रेंड।
फ्रेंड, ये बंधा गोभी का अचार का रेसिपी आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।